बीड लगातार है और उसकी विवस्थाएं की जा रहे हैं विवस्थे दूप से लोग अतार बद्धो करके आएंगे दर्शन कराएंगे आपके माद्यम से अपील है जो वरद है अशक्त है या साधीर उसे दिव्यांग है वो अभी दो हफ्ते बाद अपना फूरा कारकेम को कर लें तब तक ये जो हमारे युवा उससाही लोग है ये अपने दर्शन करते रहेंगे भीशन सर्दी को देखते हुए भी हमारा सभी से ये अन्रोद है जन्वारा जो है कल काभी भीड थी तो आज उसे क्या पर आज भी भीड रहेगी मेरा सिर्फ लोगों से ये कहना है कि अधीर होने के आशक्ता नहीं है उससाह को उससाह के साथ आए लेकिन बड़ा हट की जरूरत नहीं कि सबको एकी दिन में दर्शन करना है आराम से कोई इसमें नहीं है ये मंदिर हमेशा के लिए और विवस्तित रूप से दर्शन करने के लिए सोतंत रहेगा और हम लोग सारी विवस्ता है उनकी करार है हमारा पूरा एक ग्रूप है पच्पन आदमी हम आये वें और हम पच्पन आदमी सुबह दो बजे से यहां पर लाइन में लगे वें हैं ठंड का क्या मतलब जी परभूजी का इतना आशिरवाद है ठंड का कोई मतलम नहीं है जी जैश्री राम यह जोस जो है यह ठंड को कर देता जी जब आप इस लैंड में लगोगे और जैश्री राम के नारे लगा होगे आपका विजोस ठंड खदम आख बराया रहा है इतना अच्छा लग रहा है तो इसके लिए हम दोना दो जन बैक से आया हमनों औरिशा से तो भगवान का फिर से मना मन कर रहा है कि दरसन राइप परसारन लगाया था एलेडी मैंने मोदी जी का पूरा परसारन दिखा रहा था अंदर से वाज आई बेटा आजा राम लला के दर्शन करने आ गया बहुत अरंद में लग रहा है ऐसे मानों कि ये कुम्ब से बड़ा है बहुत बड़ा तीर्थ बना दिया है जै हिं जबार्द ये एिरान झाल झाल